नमस्कार दोस्तों, SMART Fantasy यूट्यूब चैनल की और एक नया वीडियो पर आप सबका दिल से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे टी टेन मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा आज रात नौ बजे। अगर आपको आज का इस मैच से भी ढेर सारा पैसा बनाना है, हर एक ओपोनेंट को वन साइडेड हराना है, तो मैच स्टार्ट होने से 20 मिनट पहले आपको हमारा SMART Fantasy टेलीग्राम चैनल पर एक्टिव रहना पड़ेगा। बट अगर अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम चैनल को ही ज्वाइन नहीं किया तो कैसे एक्टिव रहोगे? बट कोई बात नहीं, इस वीडियो को देखने के बाद सीधा चला जाना इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, आपको वहां पर टेलीग्राम ज्वाइनिंग की लिंक मिलेगा। जैसे ही आप उस वाला लिंक पे क्लिक करोगे, नीचे ज्वाइन रिक्वेस्ट का बटन आएगा, उसमें क्लिक कर देना, डायरेक्ट आप हमारा साथ टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर जाओगे। तो जाओ डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक पर क्लिक करो और ज्वाइन कर लो हमारा SMART Fantasy टेलीग्राम चैनल को। एंड मैच स्टार्ट होने से 20 मिनट पहले यहाँ पर आप एक्टिव हो जाना, ठीक है। बात कर लेते हैं वेन्यू डिटेल। अभी तक इस वेन्यू पे जितना सारा मैचेस खेला गया, अगर हम एवरेज स्कोर की बात करें कितना है, 112। तो दोस्तों मैं आप लोगों को हर एक वीडियो के अंदर बताता हूं कि टी टेन जैसा मैचेस में 100 या उससे ज़्यादा स्कोर बन रहे तो ऐसा वेन्यू को हम हाई स्कोरिंग वेन्यू बोल सकते हैं। एंड जहां पर हाई स्कोरिंग गेम होगा उसके हिसाब से अगर आप अपना कॉम्बिनेशन बना रहे हो तो आपको ज़्यादातर टॉप ऑर्डर की बैट्समैन एंड ऑलराउंडर पे फोकस करना है। सिलेक्टेड एक या दो बॉलर्स पिक कर लो और अपना कॉम्बिनेशन बना लो। तो आगे जाके मैं सब कुछ बता दूंगा कौन सा बैट्समैन, कौन सा ऑलराउंडर एंड कौन सा सिलेक्टेड बॉलर्स आप लोग को पिक करना है। बात कर लेते हैं लास्ट फोर मैचेस की डाटा जो कि इसी वेन्यू पर खेला गया था। तो स्कोर कर देखना 95, 97, 1 2 1 फिर 76, ओके, 1 2 7, 1 2 6, 1 2 7, 1 2 6। तो दोस्तों आप लोग देख रहे हो कि हर एक इनिंग्स में ऑलमोस्ट 100 या उससे ज़्यादा स्कोर बन रहा है, इसलिए मैं आप लोगों को बताया था कि इस वेन्यू पर एवरेज में 112 तक स्कोर बन रहा है, मतलब ये एक हाई स्कोरिंग वेन्यू है, तो आपको बैट्समैन एंड ऑलराउंडर पे ज़्यादातर फोकस करना चाहिए। बात कर लेते हैं दोनों टीम्स के रिसेंट फॉर्म। तो दुबई की अगर हम बात करें, लगातार तीन मैचेस विन करके आ रहा है तो इनका कॉन्फिडेंस भी बहुत ज़्यादा हाई रहेगा। इनका लिमिट एक बार हम चेक कर लेते हैं। इस मैच में फास्ट बैटिंग किया था दोस्तों, 121 बनाया था। एंड इस वाला मैच पे दोस्तों पहले बैटिंग किया था और इसमें भी आप लोग देख सकते हो 127 बनाया था। एंड ये वाला मैच दोस्तों चेज किया था 95, ठीक है। तो इनका जो औकात है 100 से लेके 130 के बीच में आप लोग मान सकते हो, चाहे पहले बैटिंग करे या बाद में बैटिंग करे। मतलब अपोजिट टीम अगर 100 प्लस भी स्कोर बना रहा है, 110 या 15 स्कोर बना रहा है ना, फिर भी स्कोर को चेज कर सकते हैं। और ये टीम अगर पहले बैटिंग करते हैं तो आराम से 115-20 तक स्कोर जाना चाहिए, ठीक है।
दूसरी टीम की अगर हम बात करें, ये भी दोस्तों कम नहीं है, आप लोग देख सकते हो तीन में से आ, दो मैच जीता है, एक मैच हारा है। इनका भी एक बार हम लिमिट चेक कर लेते हैं। तो आप लोग देख सकते हो इन्होंने तो भाई पूरा फोर डाला है 181। भाई टी ट्वेंटी में इतना स्कोर नहीं बनता है जितना <laughs> टी टेन में बना कर रखा है, सही कि नहीं। फिर दूसरा मैच का आप लोग देख सकते हो 65 एंड तीसरा मैच का आप लोग देख सकते हो 102। तो इनका मिनिमम लिमिट है दोस्तों 65, मैक्सिमम ये कुछ भी कर सकते हैं, 200 भी जोड़ सकते हैं, 150 भी जोड़ सकते हैं। तो परफॉर्मेंस के मामले में ये टीम थोड़ा सा कमज़ोर है, बट उतना कमज़ोर नहीं है मेरे भाई, ठीक है। तो आप लोग वन साइडेड टीम मत बनाना। अगर आप कॉम्बिनेशन बना रहे हो तो आप दुबई के साइड से छः प्लेयर पिक करना एंड AJM के साइड से आप चाहो तो पाँच प्लेयर पिक कर सकते हो, नहीं तो दुबई के साइड से आप सात खिलाड़ी एंड इनके साइड से आप चार खिलाड़ी पिक कर सकते हो। ऐसे करके आपको कॉम्बिनेशन बनाना है, ओके। कभी ऐसा मत करना कि दुबई टीम के साइड से आपने 10 प्लेयर एंड इनके साइड से एक ही प्लेयर पिक किया, तो ऐसा कॉम्बिनेशन वन साइडेड हार जाएगा। तो ध्यान में रखना कॉम्बिनेशन होगा आपका 60 परसेंटेज एंड 40 परसेंटेज की बेस पे, मतलब 6 और पाँच के साथ जा सकते हो, नहीं तो 7 और 4 के साथ जा सकती हो। तो कॉम्बिनेशन आपको पता चल गया कि किस हिसाब से आपको बनाना है। अब देखिए उस कॉम्बिनेशन पर आपको कौन सा कौन सा प्लेयर्स को पिक करना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तो उसके लिए हम लोग बात करेंगे दोनों टीम्स की प्लेयर्स की स्टेट, और प्लेयर स्टेट से आप लोगों को पता चलेगा आज कौन सा प्लेयर को लेना है, किस खिलाड़ी को ड्रॉप कर सकते हैं एंड कौन सा कौन सा ऐसा प्लेयर्स हैं जिनको आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन बनाकर आज भी ढेर सारा पैसा बना सकते हैं, ठीक है। तो दुबई की साइड से सबसे पहले आपको मिल जाएगा रौनक। इन्होंने अपना करियर में 31 मैचेस खेल लिया, लास्ट मैच में जीरो पे गया था। ये ऐसा ही करते हैं भाई, जिस मैच में नहीं चलेगा बिल्कुल नहीं, जिस मैच में चलेगा 50 प्लस जोड़ेगा, ध्यान में रखना, ठीक है। 21 के एवरेज में रन बनाया, कभी कभार बॉलिंग भी डाल देते दोस्तों, 9 विकेट है इनके नाम पे। तो ओपनिंग अगर आएगा तो दोस्तों आप चाहो तो इनको कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, टीम पे तो आपको रखना ही पड़ेगा, ठीक है। आर अहमद की अगर हम बात करें, अपना करियर में छः मैचेस खेला है, अठारह के एवरेज में रन बनाया। विकेट के मामले में दोस्तों एकदम बेकार है, एक विकेट मिला है। बैटिंग से भी आप लोग देख सकते हो आठ run, zero run, zero run, दस रन, जीरो रन, आठ रन, ऐसा करके एक ही मैच में फोर्टी सिक्स है। बाकी हर एक मैचेस में वन साइडेड पूरी तरह से खेल रहा है, बट एज ए ऑलराउंडर है भाई, तो इसको भी लेना पड़ेगा, क्या पता आज बड़ा इनिंग्स खेल जाए। फिर आपको मिल जाएगा सारिफ तारिक। इन्होंने अपना करियर में थर्टी सिक्स मैचेस खेला है, उन्नीस के एवरेज में रन बनाया। रिसेंटली ट्वेंटी सिक्स है, थर्टीन है, ट्वेंटी टू है, थर्टी सिक्स है, ऐसे करके इनका फॉर्म बैटिंग से भाई अच्छा ही है, ठीक है। मतलब हर एक मैच में बीस पच्चीस करके स्कोर बना रहे, एज ए बैट्समैन काम में आएगा तो आप इनको भी ट्राई कर लीजिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट प्लेयर आपको मिल जाएगा शाहरुख शेख। इन्होंने अपना करियर में ग्यारह मैचेस खेला है, 21 के एवरेज में रन बनाया एंड इनका स्टेट भी मुझे काफ़ी पसंद आया है, 26, 44 एंड 43। आप लोग एक चीज़ नोट कर लो यार, मतलब टी टेन में हमेशा ऐसा ही होता है बैट्समैन के साथ कि अगर वो रन मारते हैं तो 50 तक, ठीक है, 30 प्लस तो हमेशा जोड़ देते हैं एंड जिस मैच में नहीं चलता है दो रन, पाँच रन, जीरो रन ऐसे करके वो आउट हो जाते हैं, ठीक है, क्योंकि टी टेन मतलब फॉर्मेट ही कुछ ऐसा है कि अच्छा अच्छा बैट्समैन यहाँ पर जीरो पर जा सकते हैं एंड ख़राब बैट्समैन आके भी यहाँ पर पचास जोड़ सकते हैं, सब मतलब पिटाई के चक्कर में जल्दी विकेट दे देते हैं। तैमूर अली की अगर हम बात करें ट्वेंटी फाइव मैचेस खेला है, ट्वेंटी थ्री की एवरेज में रन बनाया, एक इनिंग्स में दोस्तों फोर्टी है एंड बाकी सभी इनिंग्स में बिलो ट्वेंटी करके स्कोर है, तो उतना भी इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, आप लोग चाहो तो इनको भी ड्रॉप कर सकते हो। फरहाद नवाज की अगर हम बात करें पचास मैचेस में बीस के एवरेज है, छः ही विकेट मिला है इनको, ज़्यादा कुछ बॉलिंग से उखड़ नहीं पाया है, तो आप इनको ड्रॉप ही कर देना, ठीक है। नेक्स्ट आपको मिल जाएगा शाहरुख आमीन। इनका रिसेंट मैचेस का डाटा आप लोग देख सकते हो, बैटिंग से कुछ नहीं कर रहे, बॉलिंग से एक आध विकेट मिलने का चांस है एंड इसको आप लोग चाहो तो जीएल मिनी जीएल में as a trump pick try कर सकते हैं। आदित्य शेट्टी की अगर हम बात करें थर्टी वन मैचेस खेला है, उन्नीस के अगर एवरेज में रन बनाया, थर्टी सिक्स विकेट है एंड लगातार मैचेस में एक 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 दो चार ऐसे करके विकेट ले रहे हैं। लास्ट मैच में मैंने इसको वीसी दिया था एंड बैटिंग से भी उन्नीस रन बनाया था, विकेट एक मिला था दोस्तों। तो आप लोग आज इनको भी चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं, ओके। ए अहमद की अगर हम बात करें अठारह मैच में दस विकेट है, उतना भी इंपॉर्टेंट पिक नहीं रहेगा, एवरेज पिक बनेगा, आप लोग इनका ऑल ओवर स्टेट से ही पता लगा सकते हो। मोहम्मद तैमूर के अगर बात करें सात मैच में सात विकेट है, मतलब हर एक मैच में एक एक विकेट निकाल रहे हैं, आप लोग इनका डाटा देख सकते हैं। तो ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक बनेगा। उग शर्मा दोस्तों सबसे बेस्ट बढ़िया ऑप्शन बन जाएगा, आप लोग देख लो ना रिसेंटली दो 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 ऐसा करके निकाल रहे हैं, ठीक है, लगातार मैचेस में कंटिन्यू विकेट मिल रहे इसको, तो आप लोग को लेना है, ठीक है। फिर हम बात कर लेते हैं इनके साइड से आ, बेंचेस की प्लेयर। बेंचेस में आपको मिल जाएगा आसिम अक्रमन, चौदह मैचेस में दस विकेट लिया है, इंपॉर्टेंट पिक में ले, आ, ले लेना। आ, अहमद तारिक की अगर हम बात करें उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, ड्रॉप करना। अहन फर्नांडोस दोस्तों थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट पिक है आ, क्योंकि ये टॉप ऑर्डर में बैटिंग कर देता है, टॉप ऑर्डर्स की बैट्समैन को हाई स्कोरिंग गेम पर हमेशा एडवांटेज मिलता है, तभी जाके हाई स्कोरिंग गेम बनता है, क्लियर ना। नेक्स्ट खिलाड़ी आपको मिल जाएगा अमर बदानी, 21 मैचेस में सात के एवरेज है, बारह विकेट है, थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट पिक ये भी रहेगा दोस्तों। मोहम्मद अनिक की अगर हम बात करें पाँच मैच में तीन विकेट, अच्छा खासा इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। इरफान उल्लाह दोस्तों इनका भी रिसेंट फॉर्म बहुत ही तगड़ा रहा है, खेलता है तो लोगों का नज़र इस पर नहीं रहेगा, बट इनके स्टेट देख लो तीन विकेट, चार विकेट, एक विकेट, दो विकेट ऐसे करके आपके लिए बहुत बड़ा ट्रम्प पिक काम कर जाएगा भाई अगर ये खेलेगा तो, ठीक है।
बात कर लेते हैं इनके साइड से डेथ ओवर्स की बॉलर। तो दोस्तों ओवर का पोजीशन मैं साइड में लिख के रखा हूँ, जैसे कि आयन अहमद आठ नंबर और दस नंबर ओवर करवा रहे हैं, तो दोस्तों ये सबसे बेस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि लास्ट में विकेट जाने का चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। उग Sharma last over I mean now number over डाल रहे हैं, तो दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो अहमद एंड उग शर्मा ये दो प्लेयर्स को तो आपको बॉलर्स में से छोड़ना ही नहीं चाहिए। ओके, अब हम दूसरी टीम की तरफ आगे बढ़ते हैं, इनका भी एक एक खिलाड़ी का हम चेक करेंगे। उस्मान खान ऑलराउंडर है एंड बैटिंग में हर एक मैचेस में पूरी तरह से फोर डाले इन्होंने, 98 भी किया है, 33 भी किया है, 23 भी किया है, 37 किया है, 30 किया है, ऐसा करके इनका रिकॉर्ड है, आपको तो छोड़ना नहीं है। एंड सबसे अगर हम बेस्ट कैप्टन की बात करें तो उस्मान खान को आप लोग कैप्टन बना सकते हो, क्योंकि ये जिस मैच में चल रहे हैं ना भाई 30 प्लस तो हमेशा स्कोर बना रहे हैं और आपका लाख से ही रहा तो भाई ये आपको 50 बना कर भी दे सकते हैं आराम से, ठीक है। और ये अगर चल जाते हैं तो इनका टीम का स्कोर कार्ड कहीं ना कहीं ऑलमोस्ट 130 प्लस होना चाहिए, सही कि नहीं। सागर की अगर हम बात करें 21 मैचेस में 22 का एवरेज है, लास्ट मैच में 50 जोड़ा था तो थोड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। लास्ट मैच में कॉन्फिडेंट दिखाया था तो वो कॉन्फिडेंट इन्होंने अगर कंटिन्यू कर लिया तो दोस्तों आपके लिए एक बहुत बड़ा ट्रम्पिक साबित हो सकते हैं। हर्षित कौशिक 23 मैचेस में 28 के एवरेज है, 6 विकेट मिला है अपना करियर में। ये भी ऑलमोस्ट हर एक इनिंग्स में 30 प्लस स्कोर जोड़ रहा है, आप लोग देख लो 32, 30, 25, 44, 30, 91 भी दोस्तों जोड़ के रखा है। तो इससे आप लोग को पता चल गया कि ये भी हाई क्लास खिलाड़ी है। तो आप लोग उस्मान खान, सागर एंड हर्षित कौशिक तीनों प्लेयर्स को पिक करना है। उस्मान खान को आप चाहो तो कैप्टन बना सकते हो। ओके, वीडियो देख लो भाई, पूरा मजा आने वाला है। आदनान की अगर हम बात करें 10 मैचेस में 7 के एवरेज है, ये बॉलिंग तो कर रहे हैं बट 10 मैचेस में अभी तक इनको एक भी विकेट नहीं मिला, तो बेकार पिक रहेगा, नहीं पिक करेंगे हम। अंकुर की अगर हम बात करें 31 मैचेस में 21 की विकेट लिया है रिसेंटली, एक विकेट, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट ऐसा करके दोस्तों इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, आपको लेना चाहिए। मोहम्मद इस्माइल की अगर हम बात करें 18 मैचेस में 10 विकेट, बट लगातार मैचेस में एक एक करके विकेट मिल रहे तो इंपॉर्टेंट रहेगा, ध्यान में रखना, ठीक है। अब्दुल मालिक की अगर हम बात करें 29 मैचेस खेल लिया अपना करियर में, 17 के एवरेज में रन बनाया, 13 विकेट लिया है, ठीक ठाक पिक रहेगा बट मैं सजेशन नहीं दूंगा टीम पर लेने के लिए। उससे बढ़िया ऑप्शन आप लोगों को मिल जाएगा सहराज अहमद, 11 मैचेस में 8 विकेट, देख लो 2 1 1 1 1 ऐसा करके, मतलब एक कंटिन्यू विकेट निकाल रहा है भाई, मिनिमम तो एक विकेट आपको निकाल कर देख सकते हैं। मारूफ की अगर हम बात करें 9 मैचेस में 5 विकेट, ये भी दोस्तों उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा तो इसको भी आप लोग स्किप कर सकते हैं। आर चोपड़ा 22 मैचेस में 26 का एवरेज नीचे आएगा तो इसको भी हम नहीं लेंगे। आंस टंडन की अगर हम बात करें 28 मैचेस में 14 के एवरेज, ये भी मतलब नीचे आते हैं, इनका बैटिंग ऑर्डर भी फिक्स नहीं रहता है तो दोस्तों इनको भी हम ड्रॉप ही करने वाले हैं।
बात कर लेते हैं इनके साइड से दो बेंचेस प्लेयर तो आपको मिल जाएगा। अब्दुल शाकुर खेलता है तो दोस्तों आपको पिक कर लेना चाहिए, क्योंकि ये ओपनिंग नहीं तो वन डाउन पर बैटिंग करने के लाएगा। एंड उबराज दोस्तों उतना भी इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, आप इसको सीधा ड्रॉप कर दीजिएगा, ठीक है। अब इनके साइड से हम डेथ ओवर चेक कर लेते हैं। तो देखिए बॉस उस्मान खान जो कि ओपनर बैट्समैन है एंड आठ और दस नंबर ओवर भी डार है, तो कितना बढ़िया इंपॉर्टेंट पिक बनेगा आप खुद ही समझ सकते हैं, ठीक है। मोहम्मद इस्माइल पाँच और सात नंबर ओवर डार है तो दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। एंड मारूफ भी दोस्तों तीन और नौ डार है तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ग्राउंड इन्फॉर्मेशन से लेकर हर एक प्लेयर्स की जानकारी मैं आप लोगों को एक एक करके बता दिया। जिन्होंने कंप्लीट वीडियो को देखा उसको पता चल गया कौन सा प्लेयर को लेना है, कौन सा प्लेयर को ड्रॉप कर सकते हैं एंड कौन सा कौन सा प्लेयर्स को सीबीसी बनाकर आज भी ढेर सारा पैसा जीत सकते हैं। बात कर लेते हैं हमारा फैंटेसी टीम जो कि आप लोग मिल जाएगा हमारा SMART Fantasy टेलीग्राम चैनल पर। तो जाओ वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आपको टेलीग्राम ज्वाइनिंग की लिंक मिलेगा। जैसे आप उस वाला लिंक पे क्लिक करोगे नीचे ज्वाइन रिक्वेस्ट का बटन आएगा, उसमें क्लिक करते सीधा आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाओगे, जहाँ पर आप लोगों को इस मैच के related update and final team मिल जाएगा। ओके दोस्तों, thank you, best of luck.